हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका SPECIAL kitchen 9 में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही soft idli की recipe बताऊँगी जो काफ़ी फ्लफी बनती है। अगर आप भी इडली बनाते हैं और वो बिल्कुल इस तरह दिखती है, बिल्कुल हार्ड और कोई मज़ा नहीं आता और ना फ्लफी बनती है, तो ये वीडियो आपके लिए है दोस्तों। तो चलिए बिल्कुल soft soft और फूली फूली इडली कैसे बनाए वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से, तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिए हैं, ये देखिए चार गिलास चावल है। ये देखिए, आप कोई भी बर्तन को मेजरमेंट बना सकते हैं। मैंने इस गिलास को बनाया है, इससे मैंने लिए हैं चार गिलास चावल, तो एक गिलास मैंने लिए हैं उड़द की दाल और इसे अच्छी तरह से धो के साफ कर लेना है दो से तीन पानी के लिए। ये एक टिप्स है दोस्तों। और इसमें मिलाएं कुछ खास, ये देखिए मैंने मिलाए हैं इसमें पीले वाले चावल, इससे काफ़ी soft बनती है हमारी इडली। इसे लगभग एक कटोरी आपको मिलाने हैं और आप चाहे तो आधा आधा के भी रेशियो में ले सकते हैं। आधा इससे हमारी इडली काफ़ी soft बनती है दोस्तों ये चावल लेने से। और इसे अच्छी तरह से धो के बिल्कुल साफ़ कर लेने हैं और तीन से चार घंटे इसे अच्छी तरह से फुला लेने हैं, अच्छी तरह से भिगोने के बाद। और इसे मिक्सर में डाल के अच्छी तरह से बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेना है। ये देखिए, अगर आपको इडली सुबह बनानी है तो ये पेस्ट को रात को पीस के तैयार कर ले और आपको लगभग कभी भी बनाना हो तो तीन चार घंटे का गैप रखना ज़रूरी है, तभी ये हमारी इडली फ्लफी बनेगी। सभी को निकाल लिया है मैंने एक बर्तन में और इसे लगातार आपको चलाते रहना है। ये देखिए थोड़े गाढ़े हैं, इसे आठ से दस बार इसी तरह कर रहे हैं, आपको लगातार मिक्स करना है। ये प्रोसेस आप जब पीसते हैं तभी कर लेने हैं। ये देखिए, और फिर सुबह ये देखिए तैयार हो गए हमारे बेटर। और फिर मैंने इसमें डाला है खाने का सोडा और फिर आपको लगातार फिर से मिक्स करना है ताकि ये बिल्कुल ही फ्लफी हो जाए। और उसके बाद देखिए लगातार चलाते हुए ये फ्लफी हो जाएँगे। और फिर मैंने ऐड किया इसमें स्वाद अनुसार नमक। नमक को अच्छी तरह से यूज करने के बाद आपको मिला लेने हैं और इसे सभी को सांचे में डाल दें, इडली वाले सांचे में, और 10 से 15 मिनट अच्छी तरह से आपको इसे पका लेने हैं। इडली वाले सांचे हमारे तैयार हो जाएँगे। उससे पहले आपको पानी को गर्म करना है जो स्टैंड में बनाएँगे, उसके बाद आपको इडली को बनाने हैं, तभी आपकी ये बिल्कुल ही soft soft idli बन के तैयार हो जाएगी। तो कैसी लगी आज की हमारी बिल्कुल ही रूई से भी soft इडली की जानकारी, ये हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से बना के। अगर इडली आपकी हार्ड बनती है तो आप मुझे फिर से कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको parfact tarika अच्छे से बताऊँगी। इसीलिए ये वीडियो थोड़ी शॉर्ट है दोस्तों, इसीलिए आपसे माफ़ी चाहूँगी तब। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और मेरी इडली और सांभर की recipe मैंने पहले ही डाल रखी है, उसे आप ज़रूर देखें। सांभर बहुत ही टेस्टी बने हैं उसमें दोस्तों, इसलिए आप ज़रूर देखें। और अगर आपको अलग से सांभर की recipe भी सीखनी है तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।